कर दोस्तों स्वागत है एक वरी फिर तो अपने यूटूब चैनल पीस्टाट स्टाडी नो और सते उपर जी सो पीस्टाट वाना टू दी त्यारी कर रहे हैं विद्यार्थे आंदे ले इसी डीपी दा लेक्चर नंबर तीन है जिस्ते विच आज आपा इंपोर्टेंट 50 MCQ डिस्कस करांगे इस तो पहला वी काफी जादा वीडियो डिटेल दे विच वी अपलोड ने जी एक एक टॉपक दे MCQ भी मिल जानगे और होना सी हर एक टॉपक दे विच्व मीक्स जड़े MCQ ने हो स्टार्ट कर रहे हैं जिस्ते विच आज थर्ड लेक्चर है नवे विद पीडियां बहुत वीडियो ने जो बिल्कुल सलेवस्ते अकॉर्डिंग ने और जिना दा लिंक तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जूगा उस ती हेल्प देना तुसी अपनी जड़ी त्यारिया हो कर सकते हैं जी स्टार्ट करते हैं जी आज दी वीडियो फस्ट क्वे जो कोई नहीं सही अंसर है जी ऑप्शन सी जी सो जी एस हाल ने जड़ा है अमरिका देविच्च पहले पहले के शोर रवस्तादा अध्यन किता सी जी नेक्स्ट है जी क्वेस्चन नमबर टू मनो लेंगी के विकास दास्तान दिता यानि के थियोरी ओफ साइको सेक्सुल ड जी जी सो सिग्मन फ्राइड ने जड़ा है मनो लेंगी के विकास यानि के थियोरी ओफ सेको सेक्स्वल डियल्मेंट दिती सी जी क्वेस्चन नमबर के तीन है जी समाजिक सिखन दास्ता अंधिता शोशल लर्निंग थियोरी किस दोरह दिती गी ऑप्शन एजी बंडूरा और ने लिए जी क्वेस्चन नमबर चार बीने सीमन बुद्धी प्रिक्षन है जो के बी आप्शन है जी व्यक्ति गत भुद्धी प्रिक्षन है जी अंडिवीजवल जड़ा है इस दी वर्तो किति जंधी है Andre ॐ ॐ ॐ ॐ ॐ ॐ ॐ d ॐ ॐ ॐ ॐ ॐ इस करके ज़्यादा कोई भी क्वेश्चन अपा एक्स्प्लेइन नहीं करांगे दी वीडियो जी क्वेश्चन नमबर सिक्स है जी किसने सिख्या मनुवग्यानू सिख्धन अते सिखाउंदी पर किरियादा अध्यान करनवाला विग्यान किया है सही अंसर है जी सख्या मनुवग्यानू सिख्धन अध्यान करनवाला विग्यान केहा जी नेक्स्ट है जी कोश्चन नमबर चार बिने साइमन कोश्चन नमबर साथ जेगे विलियम वूंट अते टिचेडनर अपने अधियना विच किस विदी दा प्रियोग किता है ओप्शन है जी वस्तुनिष्ट प्रिक्शन विदी सही अंसर आएगा जी ऑप्शन सी जी सो इंट्रोस्पेक्शन यानि के अंतर निरिक्शन विदी दा प्रियोग किता है जी विलियम वूंट ते टिचेडनर ने जी नेक्स्ट है जी कोश्चन नमबर अठ मेक्डूगल दे उन सार उत्सुकता क्रियोस्टी की है सही अंसर आएगा जी मूल प्रिर्ती है यानि के क्रियोस्टी जड़ी है मनुख दे विच जन्म दे नाल ही पैदा हो जान दी क्वेश्चन नमबर नव जी लिबीडो दी व्याख्या कि स्कूल विच परभलन पूर्ण किती की है सही अंसर आएगा जी अप्शन दे विच जड़ा है लिबीडो दी व्याख्या किती की है नेक्स्ट है जी क्वेश्चन नमबर दस निमन लिखत विचो किस विच बच्चे विच माता पिता नाल मिल दे गुण जड़ेने संचित होंदेने अप्शन है जी आरेन ने बी है जी डी अनने सी है पी अनने डी है जी सार्या विच सही अनसर है जी अप्शन बी जी सो डी अन दे विच जड़ा है बच्चे दे विच माता पिता नाल मिल दे जड़े गुण ने हो संचित होंदेने मैजूद होंदेने किस अवस्था नो ग्रो अवस्था गैंग एज किहा जन्दा है अप्शन है जी रंबक बाल अवस्था बी है अरंबक अक्शोर अवस्था सी अप्शन है जी उत्तर बाल अवस्था डी है जी अप्रोकत सारे सही अंसर है जी आप्शन सी जी सो उत्तर बाल अवस्था नू जड़ा है गैंग एज किहा जन्दा है जी क्वेश्चन नमबर के बारा है जी बरजेश ते अनसर तिन महिने दी उमर विच बच्चे आप्चेड़े संवेग देखे गए सही अंसर ऑप्शन बी जी सो अनांद ते दूख ते अनांद जड़ेश ते अनसर तीन महिने दी उमर दे बच्चेड़े विच आप्चेड़े संवेग देखे गए क्वेश्चन नमबर तेरा है जी वाटसन देन सार नवे जम्मे बच्चियां विच निमल लिखत विचो केड़ा समवेग जड़ा इमोशन है नहीं होंदा option A है जी डर, fear, B है जी गुसा, anger, C है प्यार, love, D है जी दुख, sadness सही answer option D जी सो दुख, sadness जड़ा है वाटसन देन सार नवे बच्चियां दे विच ये जड़ा इमोशन है वो नहीं होंदा question number 14, sorry 14 जी चौवी महिने दी उमर विची का आम बच्चे दी शब्दावली औस तन किन्ने शब्दान दी होंदी है option A जी पजा तो बंजा शब्द B है, साथ तो बाट शब्द C है जी, उनती तो ती शब्द D है जी, बारा तो चौदा शब्द सही answer है जी option C so 39 तो ती शब्द चौवी महिने दा जानि जिड़ा दो साल दा आम बच्चा उस्ते एवरेज शब्दादी गिंती होंदी question number 15 है जी, प्याजे दे उनसार वातावर्ण विच परवर्तन अते स्थिर्ता, दोमा नू पहचानन अते समझन दी योगता नू किहा जन्दा है uncoolन, adaptation, B है जी, ग्यानात्मक सरंचना, cognitive structure, C है जी, मानसिक स्किर्या, mental operation, D है जी, संरक्षन, conservation conservation जी, सही अंसर है जी, इस था option D जी, संरक्षन क्या जन्दा है, conservation क्या जन्दा है, प्याजे दे उनसार, वातावर्ण विच परवर्तन अते स्थिर्ता, दोमा नू जी दो पहचानन अते समझन दी योगता, जड़ी बच्चे दे विच आ जन्दी है, उसनू संरक्षन जड़ा है, प्याजे ने नाम देता है, अग्या जी, question number 16, किस मनुवग्यान नी, सिख्या मनुवग्यान दे विशेते बैस करदे हुए लिख्या, कि सिख्या दे तिन के इंदर हुन दे हन, जिनना नाल सिख्या मनुवग्यान दा वया पैंदा है, जी, सिख्या मनुवग्यान दे विशेते बैस करदे हुए लिख्या सिख्या दे तिन के इंदर हुन दे हन, जिनना नाल सिख्या मनुवग्यान दा वापैंदा है, नेक्स्ट है जी, लड़क्या नालों लड़क्या वादिया हन, ज्यादा तेजी नाल, काट तेजी नाल, बास्त बच्चे जड़े एवरेज बच्चे नेओ बोलना सिखते नेजी 11 महिन्या विच, 14 महिन्या विच, 16 महिन्या विच, जां चैंती महिन्या देविच सही अंसर ऑप्शन C है जी अगला कौश्चन है जी थाइमस गरंथी जाँ पाइनियल गरंथी दी अत क्रियाशीलता नाल जादा क्रियाशीलता नाल बच्चे दे स्रीरक्ते मानसी कवकास बहुत जादा हुंदा है मद दर्जेदा हुंदा है रुकावट पैंदी है जाँ इनना विच्चों कोई नहीं थाइमस गरंथी जाजनू पाइनियल गरंथी भी क्या जन्द है जे ज़्यादा किर्याशील होएता की होएगा option C सही है जी बच्चे दे सरीरक ते मानसी कवकास दे विच्च रुकावट पैंदी है जी इस दी ज़्यादा किर्याशीलता देना next है जी question number अगला जी किस दा विचार है कि 4-5 साल विच्कार बच्चा ओ कुछ बन जानदा है जो कुछ उसने पविखत जीवन विच्च बनना होंदा है option है जी addler, harlak, arstu option D है जी fried सही अंसर option D जी fried जा कहना है कि जो कुछ भी बच्चे ने पर विखत जीवन बनना हो पहले 4-5 साल दे विच्कार ओ कुछ बन जानदा जी अगला question है जी बच्चे दे दुद दे दंदान दी गिंती है option है जी 4, B है 16, C है बत्ती, D है जी V सही अंसर है जी option D जी V हुंदी है जी बच्चे दे दुद दे दंदान दी गिंती next है जी 5 साल दी उमर तक बच्चा लगपग सिख जन्दा है ठारा सो शबद, B है 19 सो शबद, C है 1972 शबद, D है 2,072 शबद अंसर है जी option D जी बच्चा लगपग सिख जन्दा बच्चा पांच साल दी उमर तक जी नवजात शिशु दी आस्त लबाई किनी हंदी है option A 18 इंच जी, B है 19 इंच, C है V इंच, D है जी 21 इंच अंसर है जी option B जी, सो जी बच्चा लबाई है नवजात शिशु दी हो 19 इंच एवरेज होंदी है जी आस्त, 17 तो लेके V इंच तक जड़िया हो सख दी कटोकाट 17 इंच और वद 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 वी इंच तक जड़िया हो सख दी नवजात शिशु दी आस्त लबाई हर लाक दे उनसार किस उमर विच बच्चा मनुखी आवाज अते होर आवाज विच फर्क समझन दी समरता रखदा जी यानि के बच्चे दे अंदर ए योगता आजन दी, अबल्टे आजन दी क्यों मनुख दी वाज या और कोई वाज दे फर्क नू समझन लाग जानदा जी अप्शन है जी एक महिना, बी है दो महिने, सी है तिन महिने, डी है जी चार महिने सही अंसर है जी, अप्शन ए जी एक महिने तक बच्चा जड़ा मनुखी वाज ते दुजियां वाज जानू पहचानन या फर्क होना दे विच्च समझन लाग जानदा अगला कोश्चन है जी, बच्चे दी पहली मुस्कराट या उस दा कोई विशेश विचार जड़ तो पैदा होन वाला हो सकदा यानिके हैरीडेटी तो पैदा होदा है, कथन किस दा जी वाटसन दा, B आप्शन है जी, H ग्रीन दा, C है रूसो दा, D है जी, क्रो अते क्रो दा जी अंसर आएगा जी, आप्शन दी, क्रो अते क्रो दा है, कथन है जी नेक्स्ट है जी, किस अवस्था दे विचकार बुद्धी दा विकास रुक जान दा जी बाल अवस्ता, किशोर अवस्ता, बिर्द अवस्ता या D है जी कोई नहीं बुद्धी दा विकास रुकदा है जी option B किशोर अवस्ता देविच जी next question है जी बुद्धी यते ग्यान विच option A कोई सबंद नहीं B है जी गुड़ा सबंद है C है ग्यान दी सहाथानाण विक्सत किता जा सकदा है D है psychic कोई नहीं सही answer है जी option B है जी गुड़ा सबंद है दोना विच जिन्नी विच बुद्धी होएगी उनना ही वद ग्यान प्रप्त किता जा सकदा है पर ग्यान दी सहाथानाण याद रखने कदी वी बुद्धी रू विक्सत या ड्वेल्प जड़ा नहीं किता जा सकता जी ना या पाहें का सकतें कि बुद्धी ते ग्यान देविच कोई सुबंद नहीं नेक्स्ट है जी टाइपस ओफ मैन किताब लिखी ओप्शन है जी शेल्डर B है क्रेचमर C है जी हीपोकेट्स B है जी सप्रेंगर सही अंसर ऑप्शन डी है जी सप्रेंगर दी लिखी होई बुक है जी टाइपस ओफ मैन अग्या जी जेंडर दा शक्षियत उत्ते परसनेल्टी उत्ते प्रवाव ऑप्शन है जी बिलकुल नहीं प्रवाव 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 करके जर्डा परस्णल्टी दा जर्डफा प्रवाब हो पेंदा जी अगला कोस्चन है जी गलगरंथी थाइरड गलेंड प्रवाब्त करदी है सुबाई नू बी है जी संविकगाई इमोशन नू प्रोकत सारे अंसर आएगा जी option A सुबा आनू जी साधे सुबा आनू कौन प्रवावद करदा है thyroid या सौरी गल गरंती जी thyroid gland next है जी किसने कहा एक अध्यापक मित्तर दार्शनिक अते मार्ग दर्शक है option है जी जहां D loud ने B है जी जहां Dalton ने C है जहां कारबट ने D है जी जहां डेवी ने अंसर आएगा जी option A डेवी जी जहां डेवी दे अंसार अध्यापक किये मित्तर दार्शनिक ते मार्ग दर्शक है जी अगला question है जी सिख्या परनाली विच्च 10 प्लास 2 प्लास 3 अगला question है जी राष्टरी सिख्या ने ती NPE दा होर नाम की है जी option है जी मुडली सिख्या निती B है रजीव गांदी सिख्या निती C है जी नवी सिख्या निती D है जी कोई नहीं NPE दा होर नाम की है जी National Education Policy सही अंसर है जी option C जी इसनों जड़ है नवी सिख्या निती V के है जन्द है नेक्स्ट है जी एक ETT अध्यापक पड़ा सकदा है पंजमी तक B है अठमी तक C है दसमी तक D है जी इनना विच्चों कोई नहीं सही अंसर आएगा जी अप्शन B अठमी तक पड़ा सकदा है जी एक ETT अध्यापक जी अगला कोश्चन है जी जी राष्ट्री सिख्या निती 1986 सिख्या ते खर्च किती जानवाली राष्ट्री आमदन दा प्रतिशत है किन्य प्रतिशत जानी के राष्ट्री इंकम दा जड़ा है ओ सिख्या ते खर्च किता जा सकदा है 1986 दी पॉल्सी देन जार NPE 1986 देन जार राष्ट्री आमदन दा सिख्या उपर नेक्स्ट क्वेश्चन है मिड़े मिल स्कीम शुरू किती गई 16 जनवर 1995 नू B है 15 अगस्त 1995 नू C है 2 अक्तूबर 1995 D है जी इनना विच्छो कोई नही सही अंसर है जी अप्शन B जी 15 अगस्त 1995 नू जोड़ी मिड़े मिल स्कूला ने विच्छ दुपैर दा जिड़ा पोजन दिपता जान दा ओहो शुरू किती गी जी पहला डिसकस का चुकिया कि स्टेट चे शुरू किती गी है तुसी कमेंट करना जी नेक्स्ट कॉस्चन है जी नेशनल ट्रेसी मिशन नल्म दा ओधेश क्रियात्मक साखरता दा परसार करना है पिछड़े वरगा मिच बी है जी बच्चया मिच सी है औरता मिच डी है जी बालगा मिच किस विच जी नेशनल एदा के वरी फुल फॉमी आजिए जी नेलम किये नेशनल लिटरेसी मिशन जी और एदा ओदेश की है जी आप्शन टी जी बालगा देविच जड़ा है सिख्या दा परसार करना शुरू हो इसी पांज मैं उनीसो ठासी नो अगला कोश्चन है सिख्या दे अधकार नाल केड़ी तारास बंदत है आप्शन है जी 51 A B है एकवंजा C है अगला कोश्चन है जी केड़ी सवदानक सोथ द्वारा छेतो चौदा साल दे बच्चेयां लई सिख्या मुफ ते लाजमी किती गई आप्शन है जी 89 सोथ 1999 B है जी 83 सोथ 2000 C है जी पचासमी सोथ दो हियार एक D है जी 86 सोथ दो हियार दो सही अंसर है जी अप्शन D 86 सोथ दो हियार दो दे रही छेतो चौदा साल दे बच्चेयां लई सिख्यानों मुफ ते लाजमी कर देता गया सो इससे करके अठ्मी जमात तक जी जी सिख्या हो मुफ ते लाजमी है अगला क्वश्चन है जी नवोद्या वद्याले मूल रूपी विचहन अप्शन है जी पिछड़े वर्गां दे बच्चेयां ली B है जी परतीबाशाली पर कमजोर वर्गां दे बच्चेयां ली C है जी सरब उत्तम सिख्या ली D है जी ज्यादा तार पेंडूखे लाज़े परतीबाशाली बच्चेयां दे लई जी सो नवोद्या वद्याले अपनों पता भी हर साल प्रिख्यां हों दी है जी पज़े मीचे दाखले ली और उस तो बाद फिर नौवीचे दाखले ली ग्यार मीदे दाखले ली और नवोद्या वजाले जड़े ने बनाए के ना वास्ते गैने ऑप्शन डी ज़्यादा तर पेंडू के तरा ने विचे जड़े परतीबा शाली इंटैलिजेंट बच्चे ने उना वास्ते गी कॉठारी कमिशन उनसार प्रैमरी सिख्या रजाएं अंसर अप्शन आप्शन आ अधैया आपका दी सिकलाई ली विशेश न स्थापता करन दी शपारिश सब तो पहला किती अप्शन है जी शेल्डर कमिशन ने 1909 बी है जी लाड मकाले कमिशन 1335 सी है हंटर कमिशन 1382 डी है जी वुर्ज डिस्पैच 1344 सही अंसर है जी अप्शन डी वुर्ज डिस्पैच 1344 सो इसने श्पार्श किती सी कि अध्याप का दी सकताई दे लेई विशेश संस्थामा स्तापत किती है जा अगला क्वश्चन है जी किंडर गार्टन स्कूलादी स्ताप्ण डितारना किस दी है जी अप्शन है सुकरादी बी है डीवी दी सी है मॉन्टेसरी दी डी है जी फोरबल दी किंडर गार्टन स्कूल ना दी तारना ओप्शन डी जी फोरबल दी जी अगला क्वेश्चन है जी आपका नू हर साल राष्टरी पुर्षकार दिता जन्दा है ओप्शन है जी पंदरा अगस्त नू बी है छबी जन्वरी नू सही अंसर ओप्शन डी जी पंच स्तंबर नू हर साल जड़ा है राष्टरी पुर्षकार जिता जन्दा जी तो आप डेली क्वेश्चन है कि अंतर राष्टरी अध्यापक दिवसका दो मनाया जन्दा यह वी इंपॉर्टन क्वेश्चन है जी कमेंट ब्लीज अगला question है जी, सिख्या नार सबंदत मंत्राला है, मानम संसादन मंत्राला, B है जी, वित मंत्राला, C है ग्रै मंत्राला, D है जी, सिख्या मंत्राला सही answer है जी, option D से है जी, सिख्या मंत्राला अगला question है जी UGC दा मुक कम है option है कमेटियां थे कमिशना दी निवक्टि करना B है जी तक्नीकी सिख्धे दी गुनवतादा निरखन करना C है स्कूर सिख्धे दी गुनवतादा निरखन करना D है जी उच्च सिख्धे दे पद्रा विछ एक सुर्ता पैदा करना यूजी सी फुल फॉर्म यूनिवर्स्टी ग्रांट्स कमिशन और इदा मुख काम की है जी ऑप्शन डी उच्छ सिख्या दे पद्रा विच एक सुर्था पैदा करना जी नेक्स्ट है जी ब्यालवी सोतों पहला सिख्या पारती सवदा आंदी केडी सुची विचे दर सी ऑप्शन है जी समवर्ती सुची बी है जी राज सुची सी है जी केंदरी सुची डी है जी इनना विच्छों कोई नहीं साही अन्सर है जी ओप्षण B जी राज सुची देवेच्त जी रहून जड़ी है समवर्ती सुची देवेच्त जी सिख्छाइज है पहला सिर्फ राज दी जुम्मेवारी सी हून राज ते और जड़ा है के इंदर दुनों इस्ते कुन बना सकते ने ब्यालमी सोथ तो बाद अगला कोश्चन है जी पारतिस्वदान दी केडिता राकम जोर तब केदे विद्यक्ते आर्थकितानों पुरस्ताहित कर दी है अगला कोश्चन है जी एन सी ए आर्टी दी स्थापना किती गई अप्शन है जी स्कूला दी है पार्थ पुस्त करना दा परबंद कर ली बी है सिख्या सबंदी मामलें बारे सरकार नों सेद देन ली सी है अध्यापकाली सैमिनार वर्कशाप आते सम्मेलना दा अजोजन करना डी है वजयारतिया नों दाखले ली सर्टिफिकेट परदान करना दी नैशनल कांसल आफ रिसर्च एंड ट्रेनिंग सो इस ताब फुल फॉर्म काईवरी आजन दी है आफशन बी सही है जी सिख्यास बंदी मामले आबारे सरकार नों सेद देना सो एक आम है एन सी ए आर टी दा लास्ट अपना फिप्टी क्वेस्टन है जी स्टेट यूनिवर्स्टी दा चांसलर आम तरते कौन है जी आफशन है जी राजदा एडवोकेट जर्नल बी है राजदा सिख्या मंत्री सी है राजदा गवर्नर टी है जी राजदा मुख मंत्री स्टेट यूनिवर्स्टी दा चांसलर जी ताओ हुंदा जी ऑफशन सी जी सो राजदा जड़ा गवर्नर है ओ हुंदा जी सो एसी जी आज दे अपने 50 क्वेस्चन नेक्स्ट क्वेस्ट क्लास जी एसस्टी दी होगी जी नौ मजे सो वीडियो वधिया लगेता प्लीज बात बात शेर ते लाइक जरूर करना जी और इसे तरह दिया होगी वीडियो देखने लिए चैनल लो सबस्क्राइब जरूर करना है थैंक यू थैंक यू फू वाचिंग दा वीडियो